नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने अनलाइन सहल सान परिक्षा प्लस में मैं आलब शुक्ला एक बढ़ी राहत बड़ी ख़बर भी और एक खुशखबरी भी जब बोल सकते हो कहीं न कहीं सरकार को ये बात समझ में आ गई है कि रोजगार देना बहुत आई थी कि लगभग सरसट हजार वैकंसी कोई सस्ट के दौरा भरी जानी है और इसका बहुत ही जल्द विल्गयापन आने वाला है तमाम तमाम जैसे चेसल, CGL और तमाम सस्टज़ और न बहुत सारे ऐसे हैं जिन में से सस्ट के बहुत सारे पत आने वाले हैं तो ये कम नह फाउजन एडिसनल वेकेंसी यहां पर आप देख सकते हो लगबग सतर हजार लगबग क्या यह पूरा का पूरा सतर हजार है और सतर हजार वेकेंसी यह अलग से भरने की बात कर रहा है इससे पूर में भी जो नियुक्तियां करना था लगबग 15-16 पत का उनको बोला है कि आप जल्दी से जल्दी नियुक्ति करो और 17,000 नई भरती लेके आओ अभी इससे पूर भी एक इंफॉर्मेशन निकलिती वो इंफॉर्मेशन यह थी कि CHSL के जो कुछ पत हैं खासकर पोस्ट आफिस वाले वो अब CHSL में नहीं CGL में इंक्लिवड होंगे मतलब उनका जो eligibility है और उनका जो examination का वो है वो बदल दिया गया है उनकी salary भी बदल दी जाएगी और उनका working भी थोड़ा बहुत प्रभाव पड़ेगा तो ये दो बहुत महत्पोर जानकारी और बहुत ही अच्छी जानकारी आपके लिए है कि SSC भी इस बार केंदर सरकार भी बहुत सारे बच दी चलिए लेकिन इस बार अब लग रहा है कि SSC में फिर से वो पद बढ़ा रहे है कहीं न कहीं सरकार एक तरफ जौब की तरफ एक अमल कर रही है और एक बात कहीं न कहीं एक समझना चाहिए कि आपकी सामने जब औसर आता है तो इस औसर को आप छोड़ो मत ये औसर जरू सुल्क में कराने वाली या बहुत सारे टीचर और बहुत सारी तवाम चीजों के साथ तीम परिक्षा प्रस एक नहीं होजा के साथ आपके सामने आने वाला है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले SSC से समंदित या अन्य किसी भी आयोग से समंदित तवाम जो जानकारी और इसके बच्चा बच्चा जानता है बहुत ही नियुंतम सुल्क में हैं फिर मिलेंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आबाद